Good morning everyone. Myself Dr. Bharat Singh Meena, Assistant Professor in Chemistry, Government College Kota. आज हम chemistry of elements of first transition series के अंतर्गत फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज की प्रॉपर्टीज में मेटेलिक नेचर या धात्विक प्रकृति, मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट्स या कहें गलनांक व क्वथनांक, कैटेलाइटिक एक्टिविटी या हम उसे कहें उत्प्रेरकीय सक्रियता, और cause of catalytic reactivity of transition metals के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम मेटेलिक नेचर या धात्विक प्रकृति के बारे में पढ़ते हैं। धात्विक नेचर उन्हीं तत्व की होती है जिनमें कठोरता, आघातवर्धनीयता, तन्यता, उच्च गलनांक व क्वथनांक हों और इसके साथ ही वो विद्युत एवं ऊष्मा के सुचालक हों। ये समस्त गुण संक्रमण धातुएं रखते हैं या हम कहें संक्रमण धातुएं पाई जाते हैं, इसलिए समस्त संक्रमण तत्व धात्विक प्रकृति के होते हैं। इनकी जो संरचना होती है वो अगर हम मैग्नीज को छोड़ दें तो तीन प्रकार की क्रिस्टलीय संरचनाएं पाई जाती है। फर्स्ट है बीसीसी, जिसे काय केंद्रित घनीय संरचना के नाम से जानते हैं। दूसरा है एफसीसी, जिसे फलक केंद्रीय घनीय संरचना के नाम से जानते हैं। और तीसरा है एचसीपी, षटकोणीय निबिड़ संकुलित संरचना के नाम से जानते हैं। मैंगनीज में इस प्रकार की संरचनाएं नहीं होने के कारण उसका स्थायी डी फाइव विन्यास है और इस स्थायी डी फाइव विन्यास के कारण इसकी एक विशेष संकुलित क्रिस्टलीय व्यवस्था बनती है। अतः हम ये कह सकते हैं कि धात्विक चमक, उच्च तन्यता, आघातवर्धनीयता, उच्च घनत्व तथा ताप एवं वैद्युत चालकता वाले तत्व होते हैं और इनमें ये सब गुण डी इलेक्ट्रॉन, डी कक्षक में जो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं उसके कारण ही होते हैं और उसी डी अयुग्मित में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन के कारण ही ये विशिष्ट प्रकार के धात्विक बंध रखते हैं। इन सब धातुओं की क्रिस्टलीय संरचनाओं में समान धात्विक बंध के साथ साथ और क्या पाया जाता है? सहसंयोजक बंध भी पाए जाते हैं और ये सहसंयोजक बंध बनने के पीछे डीडी अतिव्यापन होता है। आपको इस चित्र के माध्यम से ये डीडी अतिव्यापन, ये डीडी ओवरलैपिंग हो रही है संक्रमण धातुओं में, और इस डीडी ओवरलैपिंग के कारण ही संक्रमण धातुओं में सहसंयोजक बंध भी बनते हैं। और इस प्रकार हम कह सकते हैं कि संक्रमण धातुओं में क्षारीय धातु तथा क्षारीय मृदा धातुओं की तुलना में कौन से बंध से बंधे रहते हैं? प्रबल आकर्षण बल से, और इसी कारण ये कठोर भी होती है। इनकी परमाणुवीय की जो एंथैल्पी होती है वो गलनांक व क्वथनांकों के मान से उच्च होती है। परमाणुओं में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या के बढ़ने के साथ साथ इनमें धात्विक बंध की सामर्थ्य भी बढ़ती है। इसीलिए अगर हम फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज में देखें तो स्कैंडियम से क्रोमियम तक धातुओं की कठोरता बढ़ती जाती है और उसके बाद क्रोमियम से जिंक तक घटती जाती है। क्यों? क्योंकि अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या में कमी होना शुरू हो जाता है। नेक्स्ट इसका प्रॉपर्टीज है सक्रियता, या जिसे कहें हम रिएक्टिविटी। संक्रमण धातुएं क्षारीय धातुएं एवं क्षारीय मृदा धातुओं की तुलना में काफ़ी कम क्रियाशील होती हैं। इसके पीछे कारण क्या है? पहला इसका कारण है कि इनके छोटे आकार के कारण, जब आकार छोटा होगा तो इन तत्वों का आयनन विभव कैसे होगा? अधिक होगा या उच्च होगा। और जब अधिक आयनन विभव होगा तो धातु आयन बनाने के लिए अधिक मात्रा में ऊर्जा की आवश्यकता पड़ेगी, और जब अधिक मात्रा में ऊर्जा की आवश्यकता पड़ेगी तो ये आसानी से आयनीकृत नहीं हो पाएंगे। तो पहला तो एक ये कारण है कि ये क्षारीय धातुएं एवं क्षारीय मृदा धातुओं की तुलना में कम क्रियाशील है। दूसरा एक अन्य कारण यह है कि इनमें कोवेलेंट बॉन्ड होने के कारण इन एलिमेंट्स की जो सब्लिमेशन एनर्जी है उसका मान हाई होता है और उन्हें सॉलिड स्टेट से गैसीय स्टेट प्राप्त करने के लिए क्या होगा, बहुत अधिक ऊर्जा की आवश्यकता पड़ेगी। ध्यान रखें कि इनके सहसंयोजक बंध होने के कारण इनकी जो ऊर्ध्वपातन ऊर्जा का मान अधिक होगा और ऊर्ध्वपातन ऊर्जा का मान अधिक होने के कारण इनकी जो अवस्था है वो ठोस अवस्था से अगर गैस अवस्था में हम जाएं तो अत्यधिक ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है।
तीसरा व अंतिम कारण यह है कि इनके आयनों की जल जल योजन ऊर्जा का मान भी काफ़ी कम होता है। इन सब कारणों से ही डी ब्लॉक के तत्वों की क्रियाशीलता काफ़ी कम होती है। नेक्स्ट है गलनांक व क्वथनांक, मेल्टिंग एवं बॉइलिंग पॉइंट। हम जानते हैं कि प्रबल धात्विक संक्रमण धातुएं कैसी होती हैं, प्रबल धात्विक होने के कारण इनके गलनांक व क्वथनांकों के मान भी उच्च होंगे। अगर हम इस सी, सीरीज को देखें सारणी के अंतर्गत फर्स्ट ट्रांजिशन, फर्स्ट सीरीज के ट्रा, ट्रांजिशन एलिमेंट्स के गलनांक और क्वथनांक को अगर हम देखें तो स्कैंडियम से अगर जिंक तक जाएं तो स्टार्टिंग में स्कैंडियम फिर बढ़ेगा, टाइटेनियम का और अधिक हो जाएगा, फिर वेनेडियम का और अधिक हो जाएगा, फिर क्रोमियम का वेनेडियम से थोड़ा कम होगा और मैग्नीज का बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा और लास्ट में जाके जिंक का भी बहुत कम हो जाएगा। इसी प्रकार से क्वथनांक में होता है, क्वथनांक में भी स्कैंडियम से टाइटेनियम में बढ़ा, टाइटेनियम से वेनेडियम में बढ़ा और मैग्नीज का कम हो गया और इसी प्रकार से लास्ट में जिंक का क्वथनांक भी कम हो जाता है। अगर हम इस सारणी को ध्यान से देखें तो हमें ये बात समझ में आ जाती है कि गलनांक और क्वथनांक के मान पहले तो क्या हुए, बढ़े, और फिर बाद में कैसे हो जाते हैं, घटते हैं। और अगर इस क्रम में मैग्नीज व जिंक, आप देख रहे हैं कि मैग्नीज, मैग्नीज का जो गलनांक और क्वथनांक दोनों ही देखें, मैग्नीज का यहाँ पे बारह सौ चौवालीस है क्या गलनांक, और क्वथनांक है दो हज़ार साठ, तो ये क्रोमियम से काफ़ी कम है। इसी प्रकार से अगर हम जिंक का देखें गलनांक और क्वथनांक तो कॉपर से बहुत ज़्यादा कम है। तो इन दोनों के मैग्नीज व जिंक के गलनांक और क्वथनांक के मान अत्यंत कम होने के कारण, पीछे कारण क्या है, प्रारंभ में डी कक्षकों में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ने से धात्विक बंध में उनका योगदान बढ़ता जाता है, और जब धात्विक बंध में योगदान बढ़ेगा तो वो प्रबल धात्विक बंध बनाएंगे, जिससे क्या होगा, गलनांक व क्वथनांक के मान बढ़ते जाएंगे। यही कारण है कि स्कैंडियम से और आप टाइटेनियम, वेनेडियम या क्रोमियम का देखें तो गलनांक व क्वथनांक बढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि उसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ती जा रही है। लेकिन बाद में क्या हो रहा है, डी कक्षकों में इलेक्ट्रॉन का युग्मन प्रारंभ हो जाता है, जिससे क्या होगा, अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या कम हो जाएगी और गलनांक व क्वथनांक के मान घटते जाएंगे। यहाँ आपके गलनांक और क्वथनांक बाद में घटते जा रहे हैं। ये देखिए, आयरन का पंद्रह सौ पैंतीस है, कोबाल्ट का चौदह सौ पचानवे है, निकल का चौदह सौ बावन है, ये इसका गलनांक है। इसी प्रकार से अगर क्वथनांक देखें तो क्वथनांक में भी सेम ट्रेंड दिखाई देगा।
आयरन का सत्ताईस सौ पचास है, कोबाल्ट का इस प्रकार से इनका दिखाई आपको दे रहा है। वेनेडियम और क्रोमियम के अगर गलनांक और के मान की बात करें तो थ्री डी धातुओं की सीरीज में सर्वाधिक अधिक सर्वाधिक होते हैं। अब मैग्नीज या जिंक के हम गलनांक और क्वथनांक के पीछे कारण जानें कि इनके कम होने के कारण क्या हैं, तो हम जानते हैं कि दोनों में मैग्नीज में डी फाइव है और जिंक में डी टेन विन्यास के कारण इनके धात्विक बंध में योगदान बहुत कम होता है, और जिससे क्या होता है, इनके गलनांक व क्वथनांक कहें हम मेल्टिंग एवं बॉइलिंग पॉइंट्स के मान अत्यंत कम हो जाते हैं। इसी प्रकार से अगर हम लास्ट में जिंक, कैडमियम एंड मरकरी का देखें तो इन तीनों का पूर्ण भरे हुए डी विन्यास के कारण इनके गलनांक व क्वथनांक अत्यंत कम होते हैं। किस किस के? Zinc, cadmium, cadmium and mercury के। और अगर मरकरी की बात करें तो मरकरी तो एक्सेप्शनली एक द्रव धातु है। डी विन्यास के कारण धात्विक बंध में डी इलेक्ट्रॉन का योगदान समाप्त हो जाता है, क्योंकि पूर्ण भरा हुआ कक्षक है तो उसके इलेक्ट्रॉनों का कोई योगदान ही नहीं होता, जिससे क्या होगा, इनके धात्विक गुण और गलनांक व क्वथनांक दोनों के ही मान कम हो जाते हैं। समझ में आया? क्योंकि जिंक व कैडमियम का क्या है, पूर्ण भरा हुआ डी टेन विन्यास है, और डी टेन विन्यास फुलफिल होने के कारण इनका कोई योगदान ही नहीं होता है धात्विक बंध में, जिससे क्या होगा कि ये धात्विक गुण में कमी आ जाती है। अब अगर हम <clears throat> संक्रमण धातुओं के गलनांक व क्वथनांक के लिए इस डायग्राम को देखें तो हम देखेंगे कि टाइटेनियम, अगर फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज को देखें तभी टाइटेनियम, वेनेडियम, क्रोमियम इनके गलनांक बढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ती जा रही है। इसी प्रकार से अगर सेकंड सीरीज में देखें तब भी नायोबियम, उसके बाद मोलिब्डेनम का देखें, और थर्ड सीरीज में देखें तो हैफनियम, टेंटेला, टेंटेलम और टंगस्टन इनके मान बढ़ रहे हैं, और बाद में रीनियम, ऑस्मियम इन सब के मान घटते जा रहे हैं। तो हम ये बता सकते हैं कि स्थायी डी फाइव विन्यास वाले मैग्नीज, आपको ये यहाँ पर ये मैग्नीज दिखाई दे रहा है, और टेक्नीशियम अगर टीसी जैसे दोनों अपवादों को छोड़ दें तो बाकी धातुओं के गलनांक के मान अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर डिपेंड करते हैं। अब नेक्स्ट प्रॉपर्टीज है इसकी उत्प्रेरकीय सक्रियता या कहें कैटेलाइटिक एक्टिविटी। यह भी संक्रमण धातुओं का एक अत्यंत महत्वपूर्ण गुण है। क्या? इनकी उत्प्रेरकीय सक्रियता।
अधिकांश उत्प्रेरकों के रूप में जो उपयोग होते हैं, चाहे वो धातुओं में हों या मिश्र धातुओं में हों, संक्रमण धातु ही होते हैं। कुछ संक्रमण धातुओं को यौगिक तो रिएक्शंस में कैटलिस्ट का कार्य भी करते हैं और इनकी उत्प्रेरकीय उपयोगिता कई प्रयोगशालाओं के साथ साथ उद्योगों में भी होती है। संक्रमण धातुओं की प्रथम संक्रमण धातुओं की प्रथम श्रेणी के कई तत्वों व उनके यौगिकों के अतिरिक्त हम मोलिब्डेनम, टंगस्टन, प्लेटिनम, पैलेडियम धातुओं का उपयोग उत्प्रेरक के रूप में बहुत अधिक रूप से किया जाता है। यहाँ पर मैं कुछ प्रमुख उत्प्रेरकीय अभिक्रियाओं के बारे में बताऊंगा जो ये यहाँ दिखाया गया है। पहला देखते हैं अपन फेरस सल्फेट व एच टू ओ टू के मिश्रण को। किन किन के मिश्रण को? फेरस सल्फेट व एच टू ओ टू के मिश्रण को। यदि फेंटोन रिएजेंट के रूप में किसके साथ? प्राथमिक एल्कोहलों के ऑक्सीकरण में एक विशिष्ट अभिकर्मक के रूप में प्रयुक्त किया जाता है। तो क्या होता है इस अभिकर्मक से? क्या होगा? प्राथमिक एल्कोहलों का ऑक्सीकरण एल्डिहाइडों में ही होता है, अम्लों में नहीं होगा। ध्यान रखें, इस अभिकर्मक के उपयोग से इनका ऑक्सीकरण एल्डिहाइडों में ही होगा, अम्लों में नहीं होगा। एक अन्य दूसरा उत्प्रेरक के रूप में इनका उपयोग है। यदि उत्प्रेरक मैग्नीज एसीटेट मैग्नीज एसीटेट की उपस्थिति में एल्डिहाइड ऑक्सीजन के साथ ऑक्सीकृत हो तो क्या बनाएगी? कार्बोक्सिलिक अम्ल बनाएगी। यहाँ ये देखिए C H three C H O aldehyde और ये ऑक्सीजन के साथ ऑक्सीकृत होके यहाँ पर उत्प्रेरक कौन सा है आपका? मैग्नीज एसीटेट, और क्या बना रही है ये? कार्बोक्सिलिक अम्ल। तो यहाँ भी संक्रमण तत्वों का ही उत्प्रेरक के रूप में उपयोग हुआ। अब नेक्स्ट अगर मैग्नीज और मोलिब्डेनम उत्प्रेरक का उपयोग देखें तो अमोनिया बनाने की हेबर विधि में किया जाता है। यहाँ देखें N two plus H two और यहाँ पर उत्प्रेरक कौन सा है? संक्रमण धातुओं में से आयरन या मोलिब्डेनम, तो क्या बनता है? अमोनिया एन एच थ्री। अब और अगर उदाहरण देखें तो हम देखते हैं अगर कॉपर और वेनेडियम उत्प्रेरकों को ऑक्सीकरण अभिक्रियाओं में प्रयुक्त किया जाता है तो हम देखते हैं कि नाइलॉन 66 के संश्लेषण में या निर्माण में जिस अम्ल का उपयोग होता है वो किस किस की सहायता से बनता है। एक तो होता है साइक्लोहेक्सेनॉल, ये साइक्ले साइक्लोहेक्सेनॉल है, और दूसरा है साइक्लोहेक्सेनॉन। इन दोनों के मिश्रण को अगर हम कॉपर और वेनेडियम उत्प्रेरक की उपस्थिति में रिएक्शन करवाएं, ऑक्सीकरण करवाएं, तो क्या क्या बनता है? एडिपिक अम्ल। और इस एडिपिक अम्ल का उपयोग कहाँ होता है? नाइलॉन 66 के संश्लेषण में। तो यहाँ भी आपका संक्रमण धातुओं का ही उत्प्रेरक काम में लिया गया है। इसी प्रकार से अगर वेनेडियम पेंटाऑक्साइड का उपयोग सल्फर डाइऑक्साइड के सल्फर ट्राइऑक्साइड में ऑक्सीकरण में किया जाए तो यहाँ भी आपको संक्रमण धातुओं का ही उत्प्रेरक काम में लिया गया है। सल्फर डाइऑक्साइड है, इसको सल्फर ट्राइऑक्साइड में अगर परिवर्तित करेंगे तो ये आपका संक्रमण धातुओं का उत्प्रेरक ही काम में लिया गया है। एक अन्य और उदाहरण देखें, अगर रानी निकल कई अपचयन अभिक्रियाओं में प्रयुक्त किया जाए तो क्या देखते हैं हम, उदाहरण लेते हैं। उदाहरण के तौर पर अगर हेक्सामेथिलीन डाई एमीन के संश्लेषण में, ये आपकी हेक्सामेथिलीन है और डाईएमीन, हेक्सामेथिलीन डाईएमीन के संश्लेषण में अगर रानी निकल का उपयोग किया जाए तो किसके साथ किसका निर्माण हो रहा है यहाँ पर, ये एपिडोनाइट्राइल और यहाँ रानी निकल का उपयोग किया गया तो क्या बना, हेक्सामेथिलीन डाईएमीन। इसके अतिरिक्त भी अगर हम फाइनली डिवाइडेड निकल को कैटलिस्ट के रूप में उपयोग करें तो ये क्या करेगा, कार्बन कार्बन द्विबंध, यहाँ पर ये आपको ये दिखाई दे रहा है कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के हाइड्रोजन हाइड्रोजनीकरण करेगा। और इस रिएक्शन का उपयोग हमारे दैनिक जीवन में भी काम आने वाले वनस्पति घी के निर्माण में किया जाता है। होता क्या है कि वनस्पति तेलों में अनसेचुरेटेड एसिड्स के ग्लिसरॉल ट्राइएस्टर होते हैं और इन अनसेचुरेटेड सीरीज का अगर हम हाइड्रोजनीकरण करवाएं तो क्या बनेगा, संतप्तीकरण करा दिया जाए तो वो किस में परिवर्तित हो जाएंगे, ठोस वनस्पति घी में। इस अपक्रिया में आपको कौन सा कैटलिस्ट लेने की आवश्यकता पड़ेगी, निकिल प्रभावी उत्प्रेरक का कार्य करेगा। यहाँ आप देख रहे हैं ये डबल बॉन्ड है, हाइड्रोजनीकरण करवाया किसकी उपस्थिति में, निकल में, तो ये सिंगल बॉन्ड में परिवर्तित हो गया, अर्थात असंतप्तीकरण था वो संतप्तीकरण में हो गया और ठोस वनस्पति घी का निर्माण हुआ। इसी प्रकार से अगर हम जिगलर नाटा उत्प्रेरक का भी कैटलिस्ट के रूप में उपयोग करें, जो कि टाइटेनियम ट्राइक्लोराइड में बनता है, तो एथिलीन के बहुलीकरण द्वारा पॉलीएथीन का निर्माण होता है। और यहाँ उत्प्रेरक कौन सा काम में लेंगे? जिगलर नाटा। इसी प्रकार से अगर कॉपर, जिंक व क्रोमियम के ऑक्साइड उत्प्रेरक की उपस्थिति में जल गैस एवं हाइड्रोजन का मिश्रण परस्पर रिएक्शन करके क्या बनाते हैं? मेथेनॉल। किस किस की उपस्थिति में? कॉपर, जिंक और क्रोमियम के ऑक्साइड। ये भी आपकी संक्रमण धातु ही है जो उत्प्रेरक का कार्य कर रही है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि उत्प्रेरक सक्रियता में संक्रमण धातुओं का एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। अब संक्रमण धातुओं की उत्प्रेरक सक्रियता या का कारण, या कहें cause of catalytic reactivity of transition metals, क्या कारण है कि इनकी सक्रिय उत्प्रेरक सक्रियता होती है? इसका सबसे महत्वपूर्ण कारण, कारण यह है कि एक तो इनकी जो संयोजकता होती है वो कैसी होती है? वेरिएबल, परिवर्तनीय संयोजकता। इससे क्या होता है? इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर सकने एवं त्याग सकने की प्रवृत्ति होती है, जिसके कारण क्या होता है? धातु एक तो बनाती है समांग, जिसे होमोजीनियस कहते हैं, और दूसरा बनाती है विषमांग, जिसे हेट्रोजीनियस कैटेलाइज भी कहते हैं। दोनों प्रकार के उत्प्रेरण में प्रयोग में लाए जा सकते हैं। क्यों? क्योंकि इनमें परिवर्तनीय संयोजकता है और इसके साथ साथ ही इलेक्ट्रॉन को त्याग भी त्याग भी सकते हैं और ग्रहण भी कर सकते हैं। और इन्हीं दो प्रवृत्ति के कारण <clears throat> ये उत्प्रेरक उत्प्रेरकों में सक्रियता निर्वहन करते हैं। अब हम बात करें कि उत्प्रेरक कितने प्रकार के होते हैं। उत्प्रेरक दो प्रकार के होते हैं। पहला है समांग उत्प्रेरक या होमोजीनियस कैटेलिस्ट। होमोजीनियस कैटलिस्ट की, की क्या कंडीशंस होती है? इनकी भौतिक अवस्था वही होती है जो रिएक्टेंट की होती है। क्रियाकारक व उत्प्रेरक की एक ही प्रावस्था या फेज में होते हैं। किसी समांग उत्प्रेरक में यह गुण होना चाहिए और, और कौन सा गुण होना चाहिए कि वह अभिक्रिया के दौरान इलेक्ट्रॉन को ग्रहण भी कर सकता हो और त्याग भी सकता हो। और हम ये जानते हैं कि संक्रमण धातुओं में वेरिएबल संयोजकता होती है, इस कारण इनके लवण व संकुलों में इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने के साथ साथ त्यागने की भी शक्ति होती है।
संक्रमण धातुओं के विलयशील संकुल कई अभिक्रियाओं में होमोजीनियस कैटलिस्ट की भूमिका अदा करते हैं। क्यों? क्योंकि परिवर्तनशील संयोजकता है, जिससे इलेक्ट्रॉन को ग्रहण भी करेंगे और त्याग भी सकेंगे। और समांग उत्प्रेरक में यही होता है कि उसके लिए उसकी ये विशेषता हो कि वो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण भी करे और त्यागे भी। इसी प्रकार से दूसरा है आपका विषमांग उत्प्रेरक, हेट्रोजीनियस कैटलिस्ट। जैसा कि इसके नाम से पता चल रहा है कि विषमांग मतलब अलग-अलग होगा। वहां पर समांग में देखा था कि आप उत्प्रेरक और क्रियाकारक दोनों एक ही अवस्था में थे, यहाँ पर ये भिन्न भिन्न अवस्था में होंगे। उत्प्रेरकों की भौतिक अवस्था क्रियाकारकों की भौतिक अवस्था से भिन्न होगी। किसमें? विषमांग में। और विषमांग उत्प्रेरक जनरली सॉलिड स्टेट में होते हैं। विषमांग उत्प्रेरक की अपक्रियाओं में उत्प्रेरक एवं क्रियाकारक भिन्न भिन्न अवस्था में होते हैं। जैसा मैंने अभी बताया था कि समांग में तो वो समान होते हैं, लेकिन विषमांग में क्रियाकारक और उत्प्रेरक दोनों कैसे होंगे? भिन्न भिन्न अवस्था में होंगे। उत्प्रेरक ठोस अवस्था में होगा तो क्रियाकारक गैस अवस्था में होगा। इन उत्प्रेरकों का क्रियाकारकों को सतह प्रदान, ये उत्प्रेरक क्या करते हैं? क्रियाकारकों को सतह प्रदान करेंगे। और क्रियाकारक उत्प्रेरक की सतह पर कैसा हो जाएगा? एडजॉर्ब, अधिशोषित। और अधिशोषित होकर वो कैसा होगा? सक्रिय। इस प्रकार वो आसानी से अपक्रिया कर लेंगे और इस प्रक्रिया में वो सतह से क्या करेंगे? उत्प्रेरक की सतह पर वो अधिशोषित हुआ था, इसलिए क्या करेंगे कि वो सतह से इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान भी करेंगे और संक्रमण धातुएं व उनके यौगिक आसानी से इलेक्ट्रॉन के आदान प्रदान में सहयोग दे सकते हैं। अतः वे सभी अभिक्रियाओं में विषमांग उत्प्रेरक की सक्रियता का प्रदर्शन करेंगे। <clears throat> Thank you.